हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है दिपक कुमार और आज हम आपको बताएंगे पावर ओफ डिजायर्स यानि कि डिजायर्स का पावर दोस्तो हर इंसान के पास एक अपना डिजायर होता है एक अपना इच्छा होता है लेकिन बात यह है कि कोई भी इंसान अपनी इच्छा की और आज हम आपको बताएंगे यह आपके अंदर के दवी कितना पावर एक आपका आपसे क्या करता है इसके बारे में हम आपको बताएंगे तो दोस्तों इस दुनिया में सबसे बड़ी पावर है डिजायर डिजायर ही एक एसा सक्थ है जो पूरी दुनिया को भगा रहा है आज देखा जाए तो जो भी बड़े-बड़े लोग है उनका बहुत बड़ा-बड़ा डिजायर भी है उनके पास इक्छा है और उन्हें अपने इक्छा के प्रती बहुत ही अपने इक्छा पर वो बहुत बिश्वास करते है बिश्वास है इसलिए वो आज आगे बढ़ रहे है अगर सभी के दिलों से डिजार ही निकाल दिया जाए तो साध्या दुनिया रुख जाएगी अगर जिस इनसान के पास डिजार ही नहीं हो जिस इनसान के पास डिजार ही नहीं हो अगर हर इनसान के दिलों से डिजार को बहर निकाल दिया जाए तो साध्या दुनिया रुख जाएगी अगर जिसके दिल में डिजायर जग जाए डिजायर पनपना जाए तो मनुस्य काम नहीं करेगा बलकि वह डिजायर उस मनुस्य से काम करवा देगा Dewyright का ऐसा Power है दोस्त? कि अगर Dewyright चाहे न तो हमारे जिन्दगी में इतनी बड़ी Energy लादेगी इतनी बड़ी Energy लादेगी का वह काम को वह Energy पूरा कर देगी करभा देगी चाहे वह काम खराब ही क्यों न हो? हमारे अंदर के जो डिजायर है उसका इतना पावर है कि अगर हम कुछ खराब काम ही क्यों न सोचे अगर वह डिजायर उस काम के पुरती पनपना जाए कि नहीं वो काम करना चाहिए वो काम जरूरी है अगर डिजार मेरा चाहा जाए कि नहीं काम होना है तो वह काम क्यों खराब ही हो अवस्य होगी भले क्यों नहीं काम आपका खराब हो खराब काम क्यों नहीं हो लेकिन अगर डिजार आपका पनपना जाए तो वह काम पूरा ही होगा कभी कभी फेलियर बात को अपने मन में नहीं रहाने बल्कि हमारे जिंदगी में छो थेलियर थोट आया है उसे इतिहास बना कर निकाल देना चाहिए एक बीती हुई इतिहास एक बीती ओबात बना कर उसे निकाल देना चाहिए एक नहीं homema कि उसे इतिहास बना करके निकाल दीजिए और चहस बनाय रखिए सहास बनाय रखना चाहिए कभी भी सहास नहीं तोड़ना चाहिए अगर सहास बना रहा तो carr s सक्सेस होंगे जिस इंसान के जिन्दगी में एटिट्यूट का इंट्री हो जाता है उस इंसान के अंदर आटोमेटिक सोच बदल जाता है आटोमेटिक सोच पैदा हो जाता है कि मुझे कुछ करना है जिस इंसान के जिन्दगी में कुछ एटिट्यूट का इंट्री हो जाता ह तो इंसान के अंदर enotic एक सोच पैदा हो जाता है कि नहीं मुझे कुछ करना है बस सर्त यह है कि अटिट्यूट को इंट्री करना होगा उसके लिए आपको पास आपके अंदर का desire को पहचानना होगा आपके अंदर के जो desire है, उसके बारे में सोचना होगा, उस desire को जगाना होगा, जिस इंसान के अंदर attitude आजाए, Attitude अगर जिस इंसान के अंदर attitude का entry हो जाता है, तो उसका सोच automatic बदल जाता है, सोच जब अट्यूमेटिक बदलेगा, तो उसके अंदर कुछ भावना होगा, के लिए डिजार बदलना पड़ेगा सोचिएगा दोस्त जिंद्गी बदलने के लिए डिजार बदलना पड़ेगा और डिजार को बदलते ही सोच बदल जाएगी जब सोच बदलेगी तो आपका एक्षन बदल जाएगा जब आपका एक्षन बदलेगा तो आटोमेटिक आप आपका एक्षन बदल जाएगा और एक्षन बदलते ही आपके जिन्दगी में परिवर्तन आना सुर्वात हो जाता है आपके जिन्दगी आटोमेटिक बदलने लगती है हम जानते हैं जब हम जानते हैं कि हमारा फ्यूचर डिजायर से बदलने वाला है तो हमें बहुत बड़ा से बड़ा डिजायर चुलना पूचाहिए क्योंकि जो कुछ भी हो रहा है वो डिजायर के बल पर हो रहा है जो भी काम हो रहा है जो भी हम सोच रहे हो डिजायर के बल पर हो रहा है तो क्यों हम छोटा डिजायर क्यों बना करके चले चोटा डिजायर हम आखिर क्यों बना है हमें बड़ा से बड़ा बहुत बड़ा जीने से अगर इस बात को हम इसका वज़ा अगर खोजे इसका वज़ा हम ढूंडे तो हमें इसका वज़ा ढूंड़ना चाहिए क्या क्या कारण है हमें जिन्दकी जी रहे हैं तो जिन्दकी जीने का क्या वज़ा है क्या वज़ा है इसका वज़ा बहुत बड़ा होना क्या वज़ा है कि हम इस जिन्दी को जीर हैं आखिरकार हम क्यों जिन्दी की जीर हैं क्या मतलब है जिन्दी की जीने का इसका बहुत बड़ा वज़ा निकालिए दोस्त क्योंकि जब तक आप अपने जिन्दी की जीने का वज़ा को ने ढूंडिया तब तक आप अपना जिन् प्रीम्स्मंट का इट्रे होता है वह लालच एक एशाष सक्थ है जिसका आज तक अंध ही नहीं हुआ है और जो लोग भी इस लालच को अपनाए है वो कभी भी खुश नहीं रहते चाहे वो कितना भी रुपया क्यों नहीं कमाले जो लोग भी लालच के फिरा में पड़ दे हैं ओ कभी भी खुस नहीं हो खुस रही नहीं पाते चाहिए वो कितना भी पैसा कमाले क्योंकि दोस्त एक बाद आप ध्यान देजिएगा कि जो लालच करते हैं जिनके मन में लालच होता है ओ आगे चल कर गढ़ा में नहीं बहुत बड़ा खाई में गिरते हैं और ऐसा खाई में गिरते हैं कि दोबारा भार निकल भी नहीं पाते हैं इसलिए कभी भी दोस्त लालच में मत पड़िये लालच बहुत बुरी बला है यह आपके लाइफ का समझे तो दुस्मन है इससे जितना हो सके उतना दुरी बना क करके रखिया यह करवा बिल्कुल सत्य है कि अगर जीना है तो सिखना है जो नहीं सिख रहा है वह जिन्दलास है अगर जिन्दगी जीना है तो इसके लिए सिखना है और जो नहीं सिख रहा है वो समझे तो जिन्दलास है हमें अपने बारे में नहीं सोचना चाहिए हमें आप अगले के लिए कुछ करें अगले का जिन्दगी बदले और इसके लिए हमें सबसे पहले अपने आप में स्ट्रोंग होना पड़ेगा जब हम स्ट्रोंग होंगे तभी दूसरों को स्ट्रोंग कर पाएंगे इसके लिए हमें सबसे पहले अपने आपको स्ट्रोंग पनाना बलके बड़ी बात यह है कि हम हम तो हम जब दूसरों को स्ट्रोंग बनाएंगे तभी जब हम स्ट्रोंग होंगे हमें दूसरों को स्ट्रोंग बनाना है तो इसके लिए सबसे पहले हमें खुद स्ट्रोंग होना पड़ेगा हमें कुछ करना है हमें कुछ करना है अगर कुछ क करना है तो इसके लिए बहुत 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 काम नहीं कर रहा है बलकि उसके अंदर का जो डिजायर है उस काम के प्रति जो डिजायर है वह डिजायर उस आदमी से उस काम को करवा रहा है अगर जिसका डिजायर छोटा होता है जिसका डिजायर छोटा होता है उसका सोच भी छोटा होता है जिस इंसान का डिजायर छोटा ह तो कभी भी हाई लेवल तक नहीं जा सकता है जिस इंसान का डिजायर छोटा है उसका सोच छोटा है तो कभी भी हाई लेवल तक नहीं जा सकता है कभी भी नहीं इसके लिए हमें बड़ा से बड़ा डिजायर और बड़ा से बड़ा सोच बनाना पड़ेगा हो सके तो हमें इंसान पूरी जिन्दगी अपने ही बारे में सोचे अपस्वारत करे तो वो से इंसान नहीं बलकि जानवर समयना चाहिए क्योंकि जानवर भी हमेशा पूरी जिन्दगी अपने ही बारे में सोचता है एक जानवर भी किसी तरह से अपना पेट करता है किसी भी तरह से अपनी बारे में सोचता है जो कुछ भी हो हम कुछ वह अपने ही बारे में सोचता है इसलिए अगर हम इंसान है तो हमें इंसान के तरह सोचना चाहिए क्योंकि हमें अब स्वारत नहीं करना चाहिए हमें दूसरों के प्रति कुछ करने का अन्भाव रखना चाहिए क्योंकि हम अपने बारे में सोचें, तो जानवर भी अपने ही बारे में क्यों सोचता है, तो जानवर में और हम में क्या डिफरेंट रह जाएगा, इसलिए हमें ज्यादा अपने बारे में नहीं सोचना चाहिए, हमें बलकि दूसरों के बारे में भी सोचना चाहिए, जिसका डिजायर जितना ही बड़ा है उसकी success उतनी ही बड़ी है इसलिए हमें आपने मन में यह सोचना चाहिए कि अगर कोई इंसान success हुआ है तो हम क्यों नहीं हो सकते हम में आखिर क्या कमी है हमें मन में यह सोचना चाहिए कि आखिर कर वो इंसान success हो रहा है तो हम में क्या कमी है हम क्यों नहीं हो सकते आखिरकार जब वो आगे बोड़ सकता है तो हम में क्या कमी है हम क्यों नहीं सकसेस हो सकते हैं अगर कोई इंसान ध्यान दिजीगा इस जगह अगर कोई इंसान सकसेस हुआ है तो उसका डिजार बहुत बढ़ा होगा कारण ही हुए अगर कोई इंसान सकसेस हुआ है तो उसका बहुत बढ़ा होगा तो हम भी अपने डिजयर बहुत बढ़ा बनाएंगे और वह सक्सेस को हो सकता है तो मुझे मुझे भी उसके success के प्रती थोड़ा सा अनुभाव देखना चाहिए उसका अनुभाव जब हो ситуresse हो सकता है तो हम क्योंगे हो सकते हैं जब कोई भी इंसान success होता है तो उसका the agenda बड़ा होता है इसलिए हमें भी बड़ा डिजियर बनना चाहिए और सक्सेस हो सकता है जब कोई और दूसरा कोई सक्सेस हो सकता है तो मुझे में क्या कमी है हम क्यों नहीं सक्सेस हो सकते हैं मैं भी सक्सेस होंगा हम लोग भी सक्सेस हो सकते हैं इसलिए दोस्त अपनी आपके अंदर जो डिजायर है उस पर थोड़ा सा देखिए का फिर हम हम इस दुनिया में UNIQ है। आपको पता होगा कि आपका अंगुठा किसी के अंगोठा से समाच नहीं करता है। आप मिलाओ करके देख सकते हैं। आपका अंगोठा कभी भी दूसरे इंसान से आपका अंगोठा मेच नहीं करता है। क्योंकि और इससे यह साभित होता है कि हम डिफरेंट हम यूनीक है हमारे जैसा कोई नहीं है इसलिए यह सोचना चाहिए कि हम कुछ कर सकते हैं हम में कुछ दम है इसके लिए आपको जरूरी है आपके अंदर के जो डिजार है उसको जगाए आपके अंदर के जो डिजार है उसका पाउर समझे क्योंकि दोस्त जब तक आपके पाश एक अच्छा डिजार नहीं होगा तो तो आप कभी भी आगे नहीं जा सकते हैं कभी आप हाई लेवर्तिक नहीं सोच सकते हैं आपका सोच हमेशा छोटी से छोटी से छोटी से छोटी आपका सपना कभी भी पूरा नहीं सकते हैं अगर आप सपना भी देख रहे हैं बलकि सपना तो देख रहे हैं लेकिन आप उसके पूरा करने के लिए उस इक्षा के प्रतिक काम भी कीजिए उस इक्षा को कैसे हम हासिल कर सकते उस आधundred जो में हमारे इक्षा है उसे कैसे पूरा करें Ander पाउड ऑफ डिजायर समझी आपके अंदर का जो डिजायर में उसका पौ्ण समझ कि क्योंकि जब आप अपने डिजायर का पावर समझ जाते हैं, जब आपके अपने अंदर के डिजायर का पावर का पता चल जाता है, तो आप भहुत आगे निकल सकते हैं, आज हर इंसान जो भी सक्सेस हुआ है, वो अपने डिजायर को पहचाना है, आज हर इंसान, जो भी इंसान चाहें, जो भी हो, जो success इंसान है उन लोग का उन लोग अगर success हुए हैं तो उन लोग के अंदर उन लोग अपना desire को पाचाने हैं और अपने अंदर के छो खो़ी हुई और उसके power को समझे इसलिए दोस्त आप लोग भी अपने अपने डिजायर को समझे और यह सोचे कि मुझे कुछ करना है मुझे कुछ करना है मुझे लोगों के लिए कुछ करना है क्योंकि जब तक आप अपने के लिए सोचेगा तो आगे तक नहीं बढ़ताइएगा इसलिए आपको यह सोचना चाहिए कि मुझे कुछ करना है तो मु आटोमेटिक आपका जिन्दगी बजल सकता है दोस्त इसलिए आप लोग अपना अपने अंदर का डिजार को समझे और हो सके तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही हम आपको वीडियो बना बना करके देते रहेंगे थैंक यू